दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आप जो video देख रहे हैं आपके पास Aadhaar card ज़रूर होगा, और अगर आपके पास Aadhaar card है तो आपको ये video ज़रूर देखना चाहिए। लेकिन अगर आपके पास Aadhaar card के साथ PAN card है तब तो किसी भी सूरत में इस video को आपको मिस नहीं करना है, वरना आप बहुत बड़े नुकसान में फंस जाएंगे। बात दरअसल ये है कि केंद्र सरकार ने Aadhaar card को PAN card से link करने का जो फॉर्मूला दिया था वो अब 31 March 2023 तक ये डेड एंड है, ये लास्ट डेट है। अगर अब नहीं करवाते हैं तो फिर आपका कार्ड जो है PAN card वो पूरी तरीके से invalid हो जाएगा, जिसके नतीजे में अगर आप किसी तरीके से लोन और दूसरे फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन वगैरह करते हैं, आईटीआर वगैरह भरते हैं, तो आप नहीं भर पाएंगे क्योंकि आपका PAN card invalid हो जाएगा। इससे पहले 2022, 31 March 2022 तक फ्री ऑफ कॉस्ट था, लेकिन उसके बाद जिन लोगों ने नहीं उस वक्त तक भी link kiya था, उसके बाद गवर्नमेंट ने 500 रुपया लेट फी दिया था। अब फिलहाल गवर्नमेंट ने 1000 रुपया लेट फी के साथ 31 March 2023 तक इसकी लास्ट डेट रखी है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि Income Tax की वेबसाइट पर भी ये तमाम चीज़ें लिखी हुई हैं, और यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक तस्वीर शेयर करके लिखी गई है, link your PAN with Aadhaar. इसके अलावा नीचे लिखा हुआ है देखिए पैन Aadhaar link campaign. और इसी तरह से अगर आप Income Tax के ट्विटर हैंडल पे जाएंगे तो ये देखिए ऑफिशियली ट्वीट किया गया है, ये हिंदी में और इंग्लिश में दोनों में। पहले इंग्लिश में देखिए 18 March को ट्वीट किया गया, लिखा गया है last date to link your PAN and Aadhaar is approaching soon. उसके आगे लिखा हुआ है as per IT Act 1961 it is mandatory for all PAN holders who do not fall under the exempt category to link their PAN with Aadhaar before 31/3/23. From 1/4/23 the unlinked PAN shall become inoperative. Please link today. उसके बाद में एक तस्वीर शेयर की है। हिंदी में मैं आपको पढ़ के दिखा देता हूँ। यहाँ पर हिंदी में भी लिखा हुआ है, इसमें लिखा हुआ है पैन और Aadhaar को link करने की आखिरी तारीख नज़दीक है। लिखा है आयकर अधिनियम 1961 के अनुसार सभी पैन धारकों के लिए जो छूट की श्रेणी में नहीं आते, 31 March 2023 से पहले अपने पैन को Aadhaar से जोड़ना अनिवार्य है। 1 अप्रैल 2023 से जो पैन Aadhaar से नहीं link किए गए हैं निष्क्रिय हो जाएंगे, कृपया आज link करें। लेकिन अगर आपको कंफ्यूजन है कि क्या पता हमारा Aadhaar card link है या नहीं link है PAN card से, तो आप Income Tax के वेबसाइट पर जा करके यहाँ चेक कर सकते हैं। सबसे पहले हम आपको चेक करके दिखा देते हैं कि अगर आपका link है तो कैसे पता चलेगा। तो यहाँ पर link Aadhaar स्टेटस पर क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपका पैन और यहाँ पर Aadhaar नंबर, ये दोनों डाल करके आप चेक कर लेंगे। ये देखिए हमने पैन और Aadhaar नंबर दोनों डाल दिया है और अब यहाँ पर व्यू link Aadhaar स्टेटस पर जाके एक बार क्लिक करेंगे। अब ये देखिए यहाँ लिख के आ रहा है your pan इस, इस नंबर का is already linked to given Aadhaar इस, इस नंबर, यानी इस नंबर का इस नंबर से लिंक्ड है। तो हमारा लिंक्ड है तो इस तरीके से लिख के आ जाएगा। अगर आप भी चेक करना चाहें तो इस तरीके से चेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका link नहीं है और link करना चाहते हैं तो आप सिंपल सा उसके वेबसाइट पर चले जाइए और किस तरीके से करना है मैं आपको बता देता हूँ। इसको क्लोज कर दीजिए, एक स्टेप वापस चले जाइए। वापस जाने के बाद में यहाँ वाला link Aadhaar इस वाली लाइन पे क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद में ये देखिए यहाँ पर आपको पैन डालना है, आधार नंबर डालना है। यहाँ दोनों डालने के बाद में फिर यहाँ वैलिडेट पे क्लिक करना है और फिर आगे का पूरा एक प्रोसेस कंप्लीट करते चले जाएंगे। एक हज़ार रुपये आपको पे करना पड़ेगा। उसके बाद में फिर जब वो प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा पेमेंट का, फिर कुछ दिनों के बाद, दो तीन दिनों के बाद में आपको ऑप्शन देगा link करने की प्रक्रिया का। तो इस तरीके से आप कर सकते हैं। हाँ, यहाँ एक चीज़ मैं आपको बता दूं, यहाँ चार कैटेगरी के लोग ऐसे हैं जिन्हें link करने की कोई ज़रूरत नहीं। यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है, ये देखिए। और कौन-कौन चार कैटेगरी के हैं? एन आर आईज़ यानी नॉन रेजिडेंट्स इंडियन, जो India में नहीं रहते हैं India के होते हुए, जैसे दुबई वगैरह में जो लोग रहते हैं। और दूसरे है not as citizen of India, जो भारत के नागरिक नहीं हैं, जाहिर सी बात है, तो उनको आधार और PAN card से कोई लेना देना नहीं है। और नंबर तीन, जिनकी एज अस्सी या उससे ऊपर हो चुकी है तो उनको भी ज़रूरत नहीं है। और चौथा क्या है, जो लोग असम, मेघालय या जम्मू कश्मीर में रहते हैं उन्हें भी आधार और पैन से link करने की कोई ज़रूरत नहीं है। तो इस चार कैटेगरी के लोगों को आधार और PAN card से link करने की कोई ज़रूरत नहीं है, लेकिन इसके अलावा सभी को link करने की ज़रूरत है। अगर link नहीं करेंगे तो फिर उनका invalid हो जाएगा PAN card और उसके कई सारे कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, यानी बहुत सारे ट्रांजैक्शंस वगैरह आपके रुक जाएंगे, होम लोन वगैरह नहीं ले पाएंगे, कई तरह की दिक्कतें आ जाएंगी। तो इसलिए बेहतर है कि कर लीजिए। यहाँ पे देखिए एक हज़ार रुपये लेट फी के साथ, ये देखिए यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है। दोस्तों, अगर आप खुद नहीं link कर पा रहे हैं तो आप किसी नज़दीकी सेवा केंद्र पर जाकर के उसको link करवा सकते हैं और ये मैंडेटरी है। इसलिए बेहतर है कि अपने PAN card को एक्टिव रखने के लिए ये प्रक्रिया ज़रूर अपना लीजिए और हर हाल में अपनाना है।
आपको इस पूरे प्रोसेस के बारे में क्या कुछ कहना है हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। और हमारा ये video आपको पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए, नहीं पसंद आया तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। channel पर नए आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में घंटे का निशान बना होगा उसको दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिए ताकि जैसे ही video अपलोड करें फ़ौरन इसकी जानकारी आपको मिल जाए।
Alpha hospital and trauma centre, engineering college चौराहा, सीतापुर रोड, लखनऊ।